तो बच्चों आज हम देख रहे हैं हमारे 21वें अध्याय का छठा भाग, जिसमें हम क्या देखेंगे, प्रतिवर्ती क्रिया और प्रतिवर्ती चाप क्या होता है, मतलब रिफ्लेक्शन कैसा होता है, रिफ्लेक्ट कैसे होती है चीज़ें, यानी कि किसी ने आपको यूं टच किया और आपने वो टच अच्छा नहीं लगा आपको वो टच, तो आपने क्या बोला कि डोंट टच मी, ठीक है, हाउ टू डेयर, आपने मुझे टच करने की कोशिश भी कैसे करी, हम ऐसा बोलते हैं। तो ये हमारा रिफ्लेक्ट जो हुआ, प्रतिवर्ती जो क्रिया हुई वो कैसे होती है, वो इस टॉपिक में हम देखने वाले हैं। आ जाओ। जब हमारे शरीर पर कोई अंग अत्यधिक गर्म, ठंडी, नुकीली वस्तु, जहरीली अथवा डरावने जानवर का संपर्क आता है, टाइगर की आवाज आ रही है, या फिर छिपकली ने टच किया, या फिर कुछ गर्म लग गया, आह ये तो बहुत गर्म था, है ना, ठंडी हो रही है, बहुत ठंडी हो रही है। तो इस तरीके के हमारे अंग अलग-अलग अनुभव लेते हैं और अचानक हम हटा लेते हैं। जैसे आप प्रेस कर रहे हो या फिर आपकी मम्मा प्रेस कर रही है और आप सडनली आपको ध्यान नहीं था, आपकी मम्मा प्रेस करके रख गई साइड में, आपको उन्होंने आपको नहीं बताया क्योंकि आप थे नहीं, आप सडनली बाहर से आए और आपने गलती से, आपको नहीं पता था, प्रेस नीचे रखी और आपका पैर टच हो गया। जैसे ही आपका पैर टच हो, आह, पैर टच होते ही आपने फटाफट से क्या किया, वहां से हटाया। तो ये फटाफट से हटाने वाली जो प्रक्रिया है वो कैसी होगी, अपवाही और अभिवाही क्रियाओं के द्वारा, यानी कि जो सेंसरी न्यूरॉन है और जो हमारे मोटर न्यूरॉन्स हैं उनकी मदद से हमारा ये प्रतिवर्ती क्रिया होती है। अनुभव की संपूर्ण क्रिया विधि एक अनैच्छिक क्रिया है। अनैच्छिक क्रिया है ना, आपने सडनली हटाया, यदि पहले से सोच के थोड़ा रखा था यहाँ प्रेस रखिए मैं पैर हटा लूंगा, वो आप जब देख लोगे तब ऐसा होगा। लेकिन यदि सडनली कोई अनुभव हो रहा है तो आप में जो रिस्पॉन्स आया वो आपको भी नहीं पता था, है ना। मान लो कि आपको नहीं पता, यहाँ पर जैसे कई बार क्या होता है, जो शीशा होता है, है ना, शीशे के गेट होते हैं, हमें नहीं पता होता है, हमें लगता है कि कई बार हम भिड़ते हैं, लग गई, है ना, कई बार हम भिड़ जाते हैं तो हमें पता नहीं होता है, और हमारा सडनली जो एक हमारा जो सडनली एक रिस्पॉन्स आता है वो चीज़ इस वाले टॉपिक में हम बता रहे हैं। परिधीय तंत्रिका उद्दीपन यानी कि PNS, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, परिधीय तंत्रिका तंत्र के फलस्वरूप पीएनएस से, क्यों? क्योंकि हमने जब पहली बार स्ट्रक्चर बनाया था, ठीक है, पहली बार जब स्ट्रक्चर बनाया था तो हमने देखा था यहाँ पर जो मस्तिष्क है, फिर ये जो स्पाइनल कॉर्ड है, फिर यहाँ से जो है पीएनएस जा रही थी, बहुत सारी तंत्रिकाएं यहाँ पर जा रही थी। तो पीएनएस से अब मान लो हाथ पे कुछ हुआ, हाथ से मैसेज जाएगा, स्पाइनल कॉर्ड से होता हुआ हमारे ब्रेन में जाएगा, फिर वापस से आएगा स्पाइनल कॉर्ड से होता हुआ फिर हमारे यहाँ पर जाएगा। इस तरीके से कार्य होता है। तो परिधीय तंत्रिका उद्दीपन के फलस्वरूप केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के भाग विशेष की अनुपस्थिति में होती है, ठीक है। और यही क्या कहलाती है? प्रतिवर्ती क्रिया कहलाती है। यहाँ पर एक लाइन बोली है, देखो, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र यानी कि सीएनएस के भाग विशेष, जो इंपॉर्टेंट भाग होता है रिस्पॉन्ड करने के लिए, और वो वहां पर अनुपस्थित हो, हमें पता नहीं है वहां पे प्रेस है, सडनली कोई चीज हो जाए, हमने पहले नहीं मतलब सोचा था कि वहां पे अरे भूत था यहाँ पे, कभी-कभी हमें ऐसा लगता है अरे ये क्या था, कोई चीज तुम पे उड़ के गिर जाए तो तुम एकदम अजीब सा रिएक्शन देते हो। तो ये अजीब सा रिएक्शन क्यों देते हैं? क्योंकि हमारा जो ब्रेन है, जो हमारे इमोशंस के लिए, हमारी एक्टिविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, वो उस समय वर्किंग नहीं रहता है, अनुपस्थित रहता है। तो इस तरह की जो प्रतिक्रिया होती है उसको हम क्या बोलते हैं? प्रतिवर्ती क्रिया कहते हैं। क्लियर? प्रतिवर्ती क्रिया अभिवाही न्यूरॉन है ना, अपवाही न्यूरॉन यानी कि ग्राही, जो सेंसरिंग, जो क्या करेगा, लेकर के आएगा, सेंस करेगा और उसको मोटर के द्वारा वापस से भेज देगा। ये वाली बात होती थी कि निश्चित क्रम में लगे होते हैं से बना होता है, मतलब मोटर और सेंसरी न्यूरॉन जो है एक सिस्टमैटिक वर्क करते हैं, कौन सी चीज़ कहाँ जानी है, कौन सी चीज़ कहाँ से कहाँ जानी है। Is that clear? अभिवाही न्यूरॉन संवेदी अंगों, आ गया अभिवाही यानी कि जो सेंसरी न्यूरॉन होंगे हमारे, सेंसरी न्यूरॉन, अभिवाही न्यूरॉन संवेदी अंगों से संकेत ग्रहण करेंगे। यहां पर कुछ हुआ, यहां से, ठीक है, इस हाथ पे कुछ कीड़ा आ गया या कुछ भी आ गया, यहां से हमारी जो पीएनएस है, है ना, यहां पर तंत्रिकाएं हैं, पीएनएस से मैसेज जाएगा, स्पाइनल कॉर्ड में होता हुआ जाएगा, स्पाइनल कॉर्ड से मस्तिष्क में जाएगा, मस्तिष्क वापस से भेजेगा, यानी पहले मैसेज गया, पहले मैसेज गया, फिर वापस से यहाँ पर ये अनुभव करेगा कि ये वाली बात है, वापस से नीचे आएगा, सॉरी नीचे आएगा, नीचे आया और यहाँ पर हम कहेंगे इस कीड़े को हटाओ। आ गई बात समझ में, इस कीड़े को हटाओ। तो अभिवाही न्यूरॉन संवेदी अंगों से संकेत ग्रहण करके पृष्ठ तंत्रिका मूल के द्वारा केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के आवेगों का संप्रेषण करता है, संप्रेषण करता है। प्रभावक प्रेरक न्यूरॉन तब संकेत को प्रभावी अंगों तक पहुंचाता है। प्रभावक यानी कि जहां पर, यहां पर ये कीड़ा बैठा था तो ये कौन सा अंग होगा? प्रभावी। यहां पर संकेत कौन सा होगा? प्रभावक संकेत होगा। Clear that?
जैसे अब यहाँ पर किसी ने, ये कोई कीड़ा है या कुछ भी है, इसको यहाँ पर टच किया, इस वाले पैर पे टच किया, यहाँ पर इसने अभी तक कोई मूवमेंट नहीं दिखाया, टच किया, टच किया तो यहाँ पर से जो ग्राही है, ग्राही ने बोला गया गया, संदेश लेकर गया कि यहाँ पर, कहाँ पर जो हमारा धूसर द्रव्य है, जो हमारा मस्तिष्क है, प्रेरक अपवाही तंत्रिका कोशिका है, यहाँ पर गया, इसने बोला कि इस तरीके का कोई कीड़ा है जो मुझे पसंद नहीं है, वापस से ये लेकर के आया, लेकर के आया, ये छोड़ गया, यहाँ से भी लेकर के आया, लेकर के आया, इसने यहाँ छोड़ दिया। क्या हुआ? मसल कॉन्ट्रैक्शन हुई, पेशी में संकुचन हुआ, और क्या हुआ, इस बंदे ने अपना पैर झटक से हटा लिया। मतलब ये जो पैर है, इसने पहले यहाँ टच हुआ, इसके दिमाग में सूचना गई कि कुछ आया है, दोबारा से सूचना है कि पैर को हटाओ, हटाया। आ गई बात समझ में? इस प्रकार उद्दीपन एवं प्रतिवर्ती क्रिया मिलकर प्रतिवर्ती चाप का निर्माण करते हैं, जैसा कि हमें रिफ्लेक्स में प्रदर्शित किया गया है, है ना, अभी हमने देखा। और जी जर्क रिफ्लेक्स, याद रखना, ये नी जर्क रिफ्लेक्स जो है ये क्रियाविधि का अध्ययन करने के लिए हमें समझाया जाता है। Is that clear? इस तरीके से हमारा ये जो पार्ट है वो भी ख़त्म हो गया है। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, बस हमें रिफ्लेक्शन देखना है, कोई चीज़ आई है जहाँ पर हमारे प्रॉपर माइंड एग्जैक्टली वर्किंग नहीं रहता है और हमारे को सडन कोई सिचुएशन आ जाए, उस समय जो हमारा रेस्पॉन्स होता है वही हमारी प्रतिवर्ती क्रिया कहलाती है। Is that clear? आशा करती हूँ कि ये भाग भी आपको बेहद अच्छे तरीके से समझ में आएगा। फिर मिलेंगे अपन नेक्स्ट पार्ट के साथ, जब तक धन्यवाद।